हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोगों ने इसका पार्ट वन जरूर देख लिया होगा, जिसके अंदर हमने बात करी थी कि utility होता क्या है, टीयू की बात करी हमने, एमयू की बात करी, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को स्टडी किया। आज हम पढ़ेंगे law of diminishing marginal utility कि ये लॉ है क्या। अब हम समझ चुके हैं कि marginal utility होता क्या है, यानी कि एक एक्स्ट्रा यूनिट को कंज्यूम करने से, किसी भी सामान का एक एक्स्ट्रा यूनिट अगर हम कंज्यूम करते हैं तो उस एक्स्ट्रा यूनिट को कंज्यूम करने से जो चेंज आया टोटल utility में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, marginal utility, राइट। तो अब उसका एक लॉ है, लॉ ऑफ डीएमयू, जो कि आता किसके अंदर है, cardinal approach के अंदर। तो लॉ क्या कहता है, as a consumer, as a consumer consumes, as a consumer consumes more and more unit, more and more unit of a commodity, ध्यान समझना class, as a consumer consumes more and more unit of a commodity, किसी भी कमोडिटी के ज्यादा से ज्यादा यूनिट को जब एक कंज्यूमर कंज्यूम करता है, as a consumer consumes more and more unit of a commodity, then the marginal utility, ये लॉ बात करता है क्लास marginal utility के बारे में, then the marginal utility जो कि डेराइव हुआ है, derives from each and additional unit, each and each and additional unit of total utility, total utility goes on decline, ठीक है, गोज ऑन डिक्लाइन, यही लिख देते हैं, ठीक है। तो लॉ कहता क्या है, ध्यान से समझना क्लास अच्छे से, कि जैसे कोई भी कंज्यूमर ज्यादा से ज्यादा यूनिट को कंज्यूम करने लग जाता है, वन टू थ्री फोर कंज्यूम करने लग जाता है, तो जो marginal utility है जो हर एक एडिशनल यूनिट से मिलता है, ठीक है, derive from each and additional unit of class, ये ना each and additional unit of output लिख लो, ठीक है, each and additional unit of output goes on decline, तो एक ही लाइन में आ जाएगा, goes on decline, goes on decline. कुल मिलाकर अगर मैं तुम्हें सीधी सिंपल भाषा में बताऊं तो कि जब तुम एक्स्ट्रा यूनिट को कंज्यूम करोगे तो तुम्हारा जो marginal utility है वो घटता चला जाएगा, वो डिक्लाइन होता चला जाएगा। As a consumer consumes more and more units of a commodity, then the marginal utility from each and additional unit of output goes on decline. तो ये धीरे धीरे घटता चला जाता है। एमयू का नेचर ही है कि वो घटेगा। मैंने पिछली क्लास के अंदर बताया था कि जो marginal utility है उसका नेचर क्या है कि वो हमेशा घटता रहता है। अब ये लॉ है, ये पूरा का पूरा क्या है class, law of diminishing marginal utility. अब इस लॉ के कुछ अजम्पशन है, वीडियो पॉज करके उसे नोट कर लेना।
अगर आपने नहीं लिखा तो। लेकिन इस लॉ के कुछ अजम्पशन है, जितने भी लॉ पढ़ेंगे हम इसके अंदर, हालांकि तुम्हें एक ही और लॉ पढ़ना है बस, वो है लॉ ऑफ डिमांड। इसके बाद तुम्हें एक ही लॉ पढ़ना है, लॉ ऑफ डिमांड। तो ये जो अजम्पशन है, ये क्या अजम्पशन कहता है? सबसे पहला अजम्पशन, सबसे पहला अजम्पशन है इसके अंदर, कंज्यूमर इज रैशनल। अब मेरी बात समझना, मैंने आपसे क्या कहा कि जैसे जैसे एडिशनल यूनिट को कंज्यूम करोगे तो उसका सेटिस्फेक्शन डाउन होता चला जाएगा। तुम्हें भूख लगी है, तुम स्कूल से घर गए, तुम्हारे मम्मी ने तुम्हें एक रोटी बना के दिया, उस एक रोटी से तुम्हें सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगा। फिर तुम दूसरा खाओगे, दूसरे से थोड़ा कम मिलेगा, फिर तुम तीसरा खाओगे, थोड़ा और कम सेटिस्फेक्शन मिलेगा। इस चीज को फील भी वही करेगा जो दिमागी हालत से सही हो। अगर कोई बच्चा कहता है नहीं मुझे पहली रोटी से ज्यादा दूसरी रोटी अच्छी लगी, तो इस अजम्पशन को पूरा पढ़ लेना, उसके बाद तुम्हें क्लास ऐसा फील नहीं होना चाहिए, राइट। अगर तुम्हें फील ऐसा हो रहा है तो मतलब कुछ गलत है। कंज्यूमर बुद्धिमान होना चाहिए, कंज्यूमर इज रैशनल, यानी कि कंज्यूमर में सोचने समझने की शक्ति होनी चाहिए कि हाँ ऐसा होता है। अगर दूसरा ब्रेड सेम क्वालिटी का है तो पहला वाला अच्छा लगेगा दूसरे वाले से, अगर आपने टाइम गैप नहीं दिया। आपको सारी चीजें माननी पड़ेंगी, एक सुबह खा रहे हो एक शाम को खा रहे हो तो दूसरा ज्यादा अच्छा लग सकता है, तो आपको तुरंत कंजप्शन करना है। देखो क्या लिखा है, कंज्यूमर इज रैशनल। पहली बात कंज्यूमर रैशनल है। दूसरी बात एप्लीकेबल इन cardinal approach. ये चीजें किस अप्रोच के अंदर अप्लाई करती है सर? cardinal approach के अंदर अप्लाई करती है। तीसरी चीज है, यहां से एमसीक्यू पूछ लिया जाता है अजम्पशन से, consumer is rational applicable in cardinal approach, homogeneous unit should be taken, homogeneous unit should be taken. ध्यान समझना क्लास, जो यूनिट होना चाहिए वो होमोजीनियस होना चाहिए, homogeneous unit should be taken, यानी कि आपने जो पहला वाला ब्रेड लिया दूसरा ब्रेड सेम रहना चाहिए। एप्पल खा रहे हो, पहला एप्पल बीस रुपए किलो, दूसरा एप्पल दो सौ रुपए किलो, तो जाहिर सी बात है दूसरा अच्छा लगेगा। तो आपने जो भी कंजप्शन कर रहे हो यूनिट का, वो कैसा होना चाहिए? वो होमोजीनियस यूनिट होना चाहिए। Homogeneous unit should be taken, यानी कि यूनिट सेम रहना चाहिए। No time gap during consumption, आपने कंजप्शन के दौरान कोई भी टाइम गैप नहीं रखना है, यानी कि कंटिन्यूअस कंजप्शन करना है। ये नहीं एक अभी खाया एक शाम को खाया तो भैया टाइम गैप हो गया, ठीक है, इस तरीके से नहीं, कंटिन्यू कंजप्शन करना है। तो आज घर पे बैठना, एक किलो आम ले लेना, एक किलो केले ले लेना, संतरे ले लेना, जो भी है एक एक करे खाते रहना, देखना तुम्हें क्लास पहले से पहला वाला यूनिट सबसे अच्छा लगेगा, सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन देगा, दूसरा उससे कम, तीसरा उससे कम, चौथा उससे कम, इस तरीके से चलता चला जाएगा, यानी कि no time gap during consumption. ये सारे के सारे अजम्पशन है। पहला, कंज्यूमर रैशनल, बुद्धिमान होना चाहिए, ये cardinal approach के अंदर होता है, एक जैसा सामान होना चाहिए, no time gap during consumption, आपके कंजप्शन में कोई भी टाइम गैप नहीं होना चाहिए। तो लॉ हो गया, लॉ का अजम्पशन हो गया। अब आते हैं लॉ के स्केड्यूल पे, फिर आएंगे लॉ के डायग्राम पे। ओके, तो स्केड्यूल देखते हैं, एक ही पेज में बनाते हैं स्केड्यूल भी डायग्राम भी।
अब तुम्हें मैं सिखाऊंगा तुम्हें स्केड्यूल बनाना कैसे होता है, राइट। ये भी तुम्हें सिखा देता हूँ। वैसे तो तुम्हें बनाने के लिए नहीं आएगा, लेकिन अल्टीमेटली तुम्हें इसकी नॉलेज होनी चाहिए, है ना, क्योंकि एमसीक्यू में ना कहीं से भी क्वेश्चन घुमा के पूछ ले तो तुम्हारा कुछ नंबर नहीं कटेगा इसमें। क्वांटिटी टीयू, हालांकि मैं पहले ही बता चुका हूँ किस तरीके से टीयू एमयू को आपने बनाना है। आ, एक बार और इसको कर लेते हैं अच्छे से। यह है क्लास क्वांटिटी यानी कि यूनिट्स, टोटल utility और marginal utility, राइट। देखो, और यह है क्लास मान लो one two three four five six seven, okay. जो marginal utility है ना उसका नेचर क्या है कि वो हमेशा घटेगा। जो marginal utility है, एमयू है, उसका नेचर क्या है कि वो हमेशा क्या होगा, घटता चला जाएगा, फॉल होगा, राइट। तो मैं उसे घटाता हूँ। <clears throat> तो पहले हम एमयू को ले लेते हैं, मान लो आ, क्लास नाइन ले लेते हैं, नाइन, फिर घटा के क्लास कम करते हैं सेवन, फिर घटाए क्लास और कम करते हैं। इसे इसे पूरा घटाना, इसका नेचर ही है कि ये हमेशा घटेगा और घट के एक बार जीरो और माइनस हो जाएगा, राइट। यहाँ पे मान लो फाइव, फिर यहाँ पे फोर हो गया, फिर टू हो गया, फिर जीरो हो गया, फिर माइनस वन। तुम्हें एमयू एक डिक्रीजिंग ऑर्डर लेना है, एक जगह माइनस और एक जगह जीरो भी लेना ही लेना है। ये तुम्हें स्केड्यूल बनाते वक्त ध्यान रखना है इस बात का कि इसके स्केड्यूल में एक जगह जीरो एक जगह माइनस होगा। अब एमयू क्या है, एडिशनल यूनिट से जो आउटपुट मिला है, जो सेटिस्फेक्शन मिला है। अब एमयू को जोड़ दो, nine nine, nine plus seven sixteen, sixteen plus five twenty one, plus four twenty five, twenty five plus two twenty seven, twenty seven plus zero twenty seven, twenty seven minus one twenty six. Done. ये हो गया टोटल utility और ये हो गया marginal utility, राइट। टीयू और एमयू हमारा क्लियर हो गया। कोई दिक्कत परेशानी बताओ क्लास यहाँ तक। टोटल utility और marginal utility डन हो गया, तो ये हो गया स्केड्यूल। अब तुम यहाँ पे डायग्राम बनाओ, फिर हम क्लास स्केड्यूल और डायग्राम में रिलेशन देखेंगे कहाँ से क्या रिलेशन आ रहा है, राइट। ये हो गया क्लास, यहाँ तक थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं इसको। स्केड्यूल और डायग्राम बना के देखते हैं। ये हो गया स्केड्यूल, ये हो गया डायग्राम। चलो जीरो एक्स वाई, यहाँ रखो टी यू और एम यू, और यहाँ units consumed, units consume. Diagram भी देखना क्लास, इंपॉर्टेंट है कि डायग्राम कैसे बनता है इसका, राइट। तो ये हो गया क्लास आपका टी यू, ध्यान से देखो, ये हो गया टी यू, ठीक है, डायग्राम टी यू का।
और अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें क्या करना है, ध्यान से देखो क्या करना है तुम्हें, ठीक है। जहां पर टीयू मैक्सिमम है, जहां आई थिंक हाँ यही मैक्सिमम है, जहां पर टीयू मैक्सिमम है वहां से एक लाइन खींचोगे आप इस तरीके से, जहां पे टीयू मैक्सिमम है, राइट। और एमयू जहां से ये टीयू स्टार्ट हो रहा है ना, वहीं से आप एमयू को स्टार्ट करोगे और यहां से निकालोगे इस लाइन से, ठीक है, इस लाइन से निकालोगे, इसी पॉइंट से आपको इसको निकालना है, राइट, इसी पॉइंट से निकालना है, ठीक है, ऑलमोस्ट तो सेम ही है, हाँ बिल्कुल सेम हो गया आप तो, ये रहा, ठीक है। यानी कि ये हो गया एमयू। एमयू का स्केड्यूल हमने पिछली क्लास में देखा था, एमयू हमेशा घटता है, तो यहाँ पे भी देखो क्लास एमयू हमेशा घट रहा है। अब मेरी बात ध्यान से देखना, स्केड्यूल में जहाँ पे टीयू मैक्सिमम है वहाँ पे एमयू जीरो है, यहाँ पे नहीं है, क्योंकि क्लास ऊपर जाके ना क्लास ये एक अगर आप यहाँ देखोगे तो एक पैरेलल लाइन सी बन जाती है। तो जहाँ पे टीयू लास्ट में मैक्सिमम है वहाँ एमयू जीरो है, तो यहाँ पे टीयू मैक्सिमम है, यहाँ पे क्या है, टीयू मैक्सिमम है, वहाँ पे एमयू जीरो मिलेगा। सुनो मेरी बात, टीयू इंक्रीज कर रहा है, एमयू जो है वो घट रहा है लेकिन पॉजिटिव है। टीयू मैक्सिमम है, एमयू जीरो, टीयू पहली बार घटना स्टार्ट हुआ, एमयू माइनस में चला गया। ये सेम चीजें यहाँ भी मिलेंगी। जैसे टीयू 27 से 26 हुआ, एमयू जो है वो माइनस में चला गया। जैसे ही टीयू घटेगा, एमयू माइनस में चला जाएगा। अब मेरी बात ध्यान रखना, जहां पे टीयू मैक्सिमम होता है उस पॉइंट को सैचुरेशन पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। उस पॉइंट को क्या बोलते हैं क्लास, सैचुरेशन पॉइंट। और जहां एमयू जीरो होता है उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सैटिटी, ठीक है, पॉइंट ऑफ सैटिटी। यानी कि टीयू मैक्सिमम तो उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, सैचुरेशन पॉइंट। और जहां पे एमयू जीरो होता है उस पॉइंट को बोलते हैं क्लास पॉइंट ऑफ सैटिटी, ठीक है, पॉइंट ऑफ सैटिटी। तो where MU is equal to zero, TU corresponding level पे सबसे ज्यादा रहेगा, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सैचुरेशन, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सैटिटी। तो ये ध्यान रखना, पॉइंट ऑफ सैटिटी में एमयू, सैटिटी में एमयू जीरो होता है, सैचुरेशन में टीयू मैक्सिमम होता है। ओके, तो ये हो गया क्लास शेड्यूल, ये हो गया आपका डायग्राम पूरा का पूरा। अगर ये लाइन यहाँ से निकालते यहाँ से निकालते तो गलत जाता, जहाँ टीयू मैक्सिमम है वहीं से आपको निकालना पड़ेगा। एमयू का नेचर क्या है, एमयू हमेशा घटता रहता है। अब हम देखेंगे क्लास, यहाँ पे इसको मैं हटा रहा हूँ, ये आपने डायग्राम तो बना ही लिया है, अब मैं इसको शेड्यूल को हटा रहा हूँ, आप लिख लेना, वीडियो पॉज करके मैं इसे मिटा रहा हूँ। यहीं पे एक हेडिंग और डाल दो, रिलेशनशिप बिटवीन, मतलब जो आपने डायग्राम में बनाया वही शेड्यूल में भी दिख रहा था आपको, वन टू थ्री फोर नहीं लिखना पड़ता। यहीं पे एक हेडिंग डाल दो class, relationship between रिलेशनशिप बिटवीन, आप यहाँ रिलेशनशिप भी देख सकते हो किस किस के बीच में, total utility and marginal utility. और तुम्हें ये चीज यहीं पे याद हो जाएगी, इसकी भी मेरी गारंटी है, यहीं पे तुम्हें ये लर्न भी हो जाएगा। सबसे पहला पॉइंट, मैं तीन पॉइंट बताऊंगा आपको रिलेशनशिप में। सबसे पहला, when TU increases MU is positive, simple. जब TU बढ़ रहा है तो MU घट जरूर रहा है लेकिन MU पॉजिटिव है। When TU increases MU positive, ठीक है। When TU is maximum, जब TU मैक्सिमम है MU equal to zero. TU जब बढ़ रहा है तो MU घट रहा था लेकिन पॉजिटिव था, इस लाइन के ऊपर था। जब मैक्सिमम था TU तो MU zero. When TU falls, when TU falls MU is negative. जब TU घटेगा तो MU क्या हो जाएगा, माइनस में। चेक करो, जैसे घट रहा है माइनस, कितना सिंपल लिखा है देखो, बढ़ रहा है पॉजिटिव, मैक्सिमम है जीरो, घट रहा है नेगेटिव, तो ये हो गया TU और MU। और ये complete law of diminishing marginal utility, law of DMU हो गया। और साथ में क्लास हम लोगों ने इसके रिलेशनशिप भी देख लिया, TU और MU का रिलेशनशिप। अब इस चैप्टर में जो बचा हुआ है वो है सिंगल कमोडिटी केस और double commodity case in case of consumer equilibrium. वो हम नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ के इस पूरे टॉपिक को खत्म कर देंगे, कंज्यूमर बिहेवियर को। फिर हम डिमांड पढ़ेंगे, देन फिर हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पढ़ेंगे। आई होप क्लास ये वीडियो यहाँ तक अच्छे समझ आया होगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने सारे दोस्तों में। अगली क्लास में हम इस कंज्यूमर बिहेवियर को, consumer equilibrium in case of single और डबल कमोडिटी अप्रोच पढ़कर खत्म करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।